नमस्कार साथियों, आप सभी का हमारे YouTube channel में स्वागत है। साथियों, आज की इस वीडियो में हम मुहावरे से संबंधित बहुत ही महत्वपूर्ण एमसीक्यूज क्वेश्चन कवर करने वाले हैं। इससे पहले हमने मुहावरे एमसीक्यूज का फर्स्ट पार्ट का वीडियो अपलोड किया हुआ है, आपने उसे नहीं देखा है तो प्लेलिस्ट में जाकर उसे देख सकते हैं। साथियों, यदि आप peon की तैयारी कर रहे हैं या आने वाली भर्ती है शिक्षक और सहायक शिक्षक की, उसके लिए यह वीडियो काफ़ी इम्पोर्टेंट हो सकता है। साथियों, मुहावरा मुहावरा जो है अरबी भाषा का शब्द है। हिंदी में मुहावरा को वाग्धारा कहते हैं, किंतु यह अधिक प्रचलित नहीं है। जब कोई वाक्यांश अपने सामान्य अर्थ को छोड़कर विशेष अर्थ में रूढ़ हो जाता है तो मुहावरा कहलाता है। अभी हाल ही में छत्तीसगढ़ शिक्षक पात्रता परीक्षा आयोजित किया गया था, उसमें पूछा गया था कि मुहावरे क्या है, तो मुहावरे वाक्यांश है। जैसे कि श्री गणेश करना, इसका अर्थ होता है शुरू करना। ईद का चांद होना अर्थात होता है बहुत दिनों बाद दिखाई देना। चार चांद लगाना का अर्थ है प्रतिष्ठा बढ़ाना। तो ये एक प्रकार का वाक्य का अंश है। चलिए साथियों, यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, पास में लगे बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा ताकि आने वाले जितने भी वीडियो हैं उनके नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिएगा। पहला प्रश्न है, पेट में दाढ़ी होना का अर्थ है। ऑप्शन ए धूर्त प्राणी, ऑप्शन बी रोगग्रसित होना, ऑप्शन सी पेट तक लंबी दाढ़ी होना, ऑप्शन डी देखने में सीधा किंतु चालाक होना। बताइएगा इसका सही जवाब क्या होगा। साथियों, पेट में दाढ़ी होना का अर्थ है देखने में सीधा किंतु चालाक होना। मतलब आदमी जो है देखने में एकदम सीधा होता है किंतु वह बहुत चालाक होता है। तो ऑप्शन डी सही होगा। उसके बाद है पापड़ बेलना का अर्थ है। ऑप्शन ए में दिया है पापड़ बनाना, ऑप्शन बी में दिया है मुसीबत उठाना, ऑप्शन सी खाना बनाना, ऑप्शन डी पतली रोटी बनाना। देखिए, पापड़ बनाना का हम सामान्य अर्थ ले तो यहाँ पर होगा पापड़ बनाना, बेलना बेलोगे तो पापड़ बनेगा। लेकिन मुहावरा में ये जो वाक्यांश है वो किसी अन्य अर्थ के बारे में बताता है, अन्य चीज़ों के बारे में बताता है। पापड़ बेलना का मतलब होता है मुसीबत उठाना।
कठिन परिश्रम करके मुसीबत उठा रहे हैं, तो ऑप्शन बी इसका सही जवाब होगा। कान का कच्चा होना का अर्थ है कम सुनना, सुनी बात पर विश्वास करना, दूसरे की बात न मानना, कान का कमज़ोर होना। देखिए सामान्य अर्थ में कान का कच्चा होना मतलब कम सुनना होगा, लेकिन आप किसी की बातों को अपने विश्वास में लेते हैं, चाहे वो झूठ बोल रहा हो या सच बोल रहा हो, तो उसको बोलते हैं कान का कच्चा होना, मतलब सुनी बात पर विश्वास करना। तो ऑप्शन बी इसका सही जवाब होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। उन्नीस बीस होना का अर्थ है बहुत कम अंतर होना, बहुत अंतर होना, हिसाब जोड़ना, भाग जाना। देखिए भाग जाना तो नौ दो ग्यारह होता है, उन्नीस बीस का होना इसका मतलब है बहुत कम अंतर होना। तो ऑप्शन ए इसका सही जवाब होगा उन्नीस बीस, क्योंकि उन्नीस है और बीस है तो दोनों में बहुत कम अंतर है। यदि एक पच्चीस होता और दूसरा पचहत्तर होता तो इसमें ज़्यादा अंतर होता, तो इसलिए उन्नीस बीस कम अंतर के लिए प्रयोग किया जाता है। अगला है पानी ना मांगना का अर्थ है मर्यादा की रक्षा करना, तत्काल मर जाना, असंभव कार्य करना, इज्जत ना खोना। पानी ना मांगना इसका अर्थ है तत्काल मर जाना, किसी के हाथ किसी के आगे हाथ नहीं फैलाते। मर्यादा की रक्षा करना ये तो नहीं होगा, असंभव कार्य करना ये भी नहीं है, इज्जत ना खोना ये भी नहीं है। तो इसका सही जवाब है तत्काल मर जाना। कलेजा होना का अर्थ है द्रवित होना, विवश होना, विकल होना और हिम्मत होना। कलेजा होना, कल जिसके पास जिगरा है, कलेजा है, हिम्मत है, तो कलेजा होना का मतलब है, अर्थ है हिम्मत होना। जिसके पास कलेजा है उसके पास हिम्मत है, बाकी लोग डर के भग जाते हैं, नौ दो ग्यारह हो जाते हैं। तो इसलिए इसका सही जवाब है ऑप्शन डी हिम्मत होना। दांतों तले उंगली दबाना का अर्थ है बहुत पछताना, चुप रह जाना, हैरान होना, दर्द महसूस होना। दांतों तली उंगली दबाना मतलब आश्चर्यचकित होना, हैरान होना, तो इसलिए इसका सही जवाब है ऑप्शन सी हैरान होना। साथियों आप लोग अभी के परीक्षा के पैटर्न में देखेंगे तो मुहावरा तो दांतों तले उंगली दबाना रहेगा, लेकिन ऑप्शन में काफ़ी बदलाव देखने को मिलेगा। आपको ऐसा लगेगा कि चारों ऑप्शन समान है, चारों में से कोई एक ही हो सकता है। तो आप लोग अच्छे से मुहावरे के अर्थ याद करके रखेंगे, क्योंकि आप जब परीक्षा में बैठेंगे तो सभी ऑप्शन समान लगेंगे। आंखों पर चर्बी छाना का अर्थ है धोखा खाना, कुछ समझ ना आना, अभिमान करना, निर्लज्ज होना। तो आंखों पर चर्बी छाना, इसका मतलब है अभिमान करना। ऑप्शन सी सही होगा। गुड़ गोबर करना का अर्थ है अच्छी चीज को बुरा कहना, बनाया काम बिगाड़ना, अच्छा और बुरा मिलना, इनमें से कोई नहीं। देखिए गुड़ गोबर का मतलब है बना बना बुनाया काम को बिगाड़ना, बिगाड़ देना। तो गुड़ गोबर करना का अर्थ है ऑप्शन बी, बनाया काम बिगाड़ना। उसके बाद है न तीन में न तेरह में का अर्थ है, न तीन में न तेरह में का अर्थ है बहुत उपयोगी होना, नष्ट कर देना, बुद्धिहीन होना, किसी काम का ना होना। देखिए न तो वो तीन में है और ना तेरह में, मतलब वो किसी काम का नहीं है, किसी जगह उसका स्थान नहीं है। तो इसका सही जवाब होगा किसी काम का ना होना। ऑप्शन डी सही जवाब होगा। थैंक यू दोस्तों, वीडियो को ऐसा लगा कमेंट करके बताइएगा। चैनल पर नया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा और वीडियो का लिंक अपने दोस्तों तक ज़रूर शेयर कीजिएगा। धन्यवाद।